आज अपन राजिस्तान के जो मुख्य मंत्री वे आज तक उनको एक ट्रिक से याद करेंगे एक सिक्वेंस वाइस करम वाइस याद करेंगे क्योंकि बच्चे सभी बोल रहे हैं सर यह राजिस्तान के जो मुख्य मंत्री वे आज तक उनकी बढ़िया तरीके से सेक्वेंस मैंने बनाया है आज अपन उसकी पूरी चर्चा करेंगे और एक एक आपको विश्वास के साथ कहता हूं कि आपको एक मिनट के अंदर याद हो जाएंगी एक मिनट आप अगर वीडियो को देदोगे त्रिक देख लोगे तो याद है कभी आपको मुख्य मंत्री के बारे में वापस याद करने की जुरूत ही नहीं पड़ेगी तो सबसे पहले मैं आपको बदाते हूं राजस्तान के मुख्य मंत्री है राश्तान के अं के द्वारा मनोनित मुख्य मंत्री होते थे मनोनित मुख्य मंत्री होते थे और उन मनोनित मुख्य मंत्री कौन-कौन से तीन मुख्य मंत्री राश्तान के अंदर मनोनित हुएते आप अच्छे से बने रिणा वीडियो के साथ आपको एक मिनट के अंदर पूरा मुख्य मंत मुख्य मंत्रियों के बारे के अंदर तीर पहले मुख्य मंत्रि में आपको लिखा देता हूं जो मनोनित हुए थे आपको पता है फिर भी एक बार में लिखा तो पहला है हीरालाल शास्त्री राला लाल शास्त्री यह घ्मनोंणी थे सबसे पर्थम राश्तानगा पेला मुझे मंत्रि राश्तान के तूसरे मुक्य मंत्रि और फिर सीमेरी ऑज जे-धम्य मंत्री कुस्वेकड़ था तो Becky वे कट वा आपके मंत्री को रहा है त演 कर जोत नाराइंट लेकिन जब राश्तान के चुनाव हार के कारण चुनाव के अंदर हार हो जाती है तो इनका नमबर आता निये निर्वाचन के अंजन तो राश्तान के तीन मुई के मंत्री है तो क्या है मनोनित मनोनीद इनको थ्यान बड़ना राश्तान को मुई कि मंत्री है कैसे हैं पिर चुनाव होता है चुनाव FEढ़ बबने नैमे अनल में मिर्वाल निर्वाच mutta हो जाते जब 1952 के अंदर चुना हुए थे 1952 से पहले है तीनों से पहले यह बावन के अंदर लास्ट है यह भी बावन है यह पहले है फिर आता है टिक्का राम पालिवाद इनको आपको याद पढ़ेगा है टिक्का राम पालिवाद यह रास्तान का परत्म मनोनित मुई कि मंतरी कैसा है निरुवा चीच इसको थोड़ा ध्यांदर ना रास्तान का परत्म निरुवाद प्रिकार आम पालिवाल का नाम आता हैं कारन की अगलते हैं तो फिर फिर बनाए जाता है कि यहां तक आपको को याद करना हां पड़ेगा इनकी बीट रिक बता दूंगा फिर पहले अपने वो ट्रिक समझेंगे फिर इनकी बताऊंगा क्योंकि यहां तक तो सब क्योंकि क्या हो कोई पता नहीं तबी मैं बोलता हूं वर्तमान के सुक को लेने का परियास करो वर्तमान के सुक को क्यों बख़ुत बड़ा कपटी होता है वो सिर्फ आशवसन देता है आशवसन देता है गारंटी नहीं गारंटी नहीं आजन की सिक्वेंस के अंदर थोड़ा सी प्रोब्लम होती है तो आगे की सिक्वेंस के अंदर क्या ट्रिक है अपनिगा स्ट्र exchanges पर मॉलाब प्र करदा कि आपको सिक्वेंगे देखेंगे फिर अगे चलेएंगे तो ट्रीक है अपणब शुक हरी बजन केंदर किस तो कांधर है हरी बजन में तो सांदा ट्रीक है आप एक वास समझ नहीं को सूक है किसके अंदर है सुक है हरी बजन में हरी बजन में सुक किसके अंदर है हरी बजन में अंदर सुक है थोड़ा दूर ले लिए लिए सुक है हरी बजन में अब कैसा सुक है अभी देख लेते हैं इसका पूरा पॉस्माटन गरते हैं देखो से सहसे सुकाडिया मोलाल सुकाडिया कीルクा शुकाडिया में भिजन सबर्सक्राइब घरते में मंदर निवक्ति- भिजन सबब आज पूर्मोझ एक बार अलब करते हैं है सु के मिलब खाडिये एफ्यॅ tratar मतल्ब खान हरी की मतलब हर देव के बाद हरी देव मतलब हर देव 2 वेंद है भी मतलब हरोम सिंग सक आव मटल farm जगनात पाड़िया जन का मतलब क्या हो गया जगनात पाड़िया फिर आता है अपने में में का मतलब होता है माथूर माथूर कौन था या दे माथूर का नाम पूरा नाम शिवचरन माथूर में से शिवचरन माथूर हो गया देखो शू के हरी भजने में सुख किसके अंदर है हरी बजन में सूच सूख खाड़िया खेसे खान हरीदे अर्देव जोसी बेसे भरुशिंग शेकावत नेसा जन का मतलब जगनाथ पाड़ियां मेशे मातू याद होगे सिंपल ट्रीक है हाँ सुख किसके अंदर हरी बजन के अंदर सूख हरी बजन में यानि मातू स्यूचरन मारतू तक तो काम होगे अपना श्यूचरन मारतू तक आगे सेम इट्रीक है क्या है हीरे के मन में हरी बजन हीरे के मन में क्या है हीरे के हीरे के मन में क्या है हरी भजन यह पूरी ट्रीक हो जाएगा पूर्फिक हारा ही हीरे भजन का मतलब क्या है यह पता है आश्च्छान का सबसे चोटा कारिकाल मुटकी मंदरी हेरालाल देवबुरा हीरालाल देवपूरा लोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो कुछ बहुब ही मा यहां मातुर कौन siucha mi इस मैं और छोड़ना है के को छोड़ना है क्वापस वापस हरी आगया हरीदेऊ-ग वापस जो इसके के अंदर वहुब हरी सेखावे और यह आपको पता है ढला facts पर यह पनी ट्रीद आपको पता है हों कि मझे है शो घलोजी फिर वसूद्र आप माич़ा सो जैसम्द्र आप अपनी पूरे रास्त्रान के अंदर जो मुख्य मंत्र है उनकी एकदम सो डट रहे याद करना सुख हरी बजन के अंदर और हिरे के मंद में क्या है हरी बजन बस यह चीज अपन को ध्यां डटना अब मैं आपको बता दो उनकी विदानस्रबाय सीटे कौन कौन से कब अपात का करका लबगा वह भी इसके अंदर शेट हो जाएगा हो तो से कब बढ़ा पहällt ही विदानस्रबात के अंदर मुख्य मंत्र मैं पहले कंदर मैं स्यत्रासाज मुर्की मंतर एक मातरात है सब जादा कारिका तो यह रहें पर ली चोटी चोटी मुलकी मंतर तर द अंदर पांच बांच वी के अंदर कों आयो प्र्षुरा खाना धी पांच वी के अंदर बारत करो पकेस्टान का को दितिता दर्थुरा धो खान 음ी मुत की के furt Record का नेते भुर्षुरा मिय मृत पोम जन्धि Exportाह सब्धारे था मिध्यारा धांड शेकाही है मन् cứषकी ministry S.W.ë λिकने में हिराल वजान राष्तान की एसी किती विजान्षपाय है जिसके अंदर टी बुखी मत्री उप्री विए टे पहली अपस आपको बता दूं हरीदेव जोशी कौन थे असम के राजिपाल से इस्तिपाले के फिर इनको क्या मनाया क्या मनाया मुखी मंत्री मनाया इसलिये किता हूं इसकी आपनै ओर चांचा करेंगे जब मैं विधामस्पा के आपको एठदम सांदार तरीके से इसके व्यों निदान पढ़ा देंगे जिश कंदर मैंने आपको राष्तान पंदर विधामस्पा तरह गटन हुआ वांक की पू यहें बिजएपी इसके बाद ऐसे बाद। प्रोब्लम होती है इसकी मैंने आपको एकदम सो ट्रिक बना दिया सुख हरी बजन में हीरे के मन में हरी बजन कोई टेंसर नहीं है एकदम सिंपल याद हो गया अब अपने थोड़ा सा आपको बता देता हूं जो शुरू के अंदर मैंने चाहा पांस मुख्य मंदर बढ़ा है उनकी भी याद करने की अगर याद होता है तो मैं लिग लेता हूं छोटी सीग इंगलिजिस के अंदर बना द क्या है सुक हरी भजन में से सुखाड या खे से खान हरी का मतलब हरी देव जोशी बे से भेरु सिंग शेकावत ने से जेग और ने मतलब जगनाच पाड़िया में से मातु याद हो गया इस बे का बजन मंदर दो आता है याद रखां तोड़ा फिर हीरे के मन में हरी बजन ह कि अनलिक रहे लिगट दो हिरा कमन में हरी बजन से कि याद हो देगी हीरा म लाल को मतलब हिरालदेव कुर और ही का मतलब हारदेव जोशी फिर ने मेस ना दो बैं के पिर आता हरिदेव जोची वापस हरीदेव जोची वापस आट एंगानद्र आजे और बजन बजन के उन्दर शिए बरूशीं शेकवत थीकषे दोबार बरूरु सिक और पिर अपने अशोग्दी वसउंद्रा अशोग्दी वसुंद्रा पस अशोग्दी यह जियागर रखन और हिरा के मन में क्या है हरी बजन याद हो गया जो शुरू के पांस मुंकी मंत्री के उनका बजा देता हूं। पटापट इसकीन सोट देलो चलते आपने आगे जो शुरू के पांस मुख्य मंदरी के उनका भी बचा देता हो आपको सुख हरी बजन में हीरा के मन में हरी बजन याद रखना और साथ में विदानसभाग शिटें जो विदानसभा है पहली से चार चार से पांट से साथ और पहली साथ और आट पहली साथ और आट इसके अंदर रास्ता नंगे किते मुख्य मंदरी मिलें तीन बढ़ें ठीके लोग इसकीन सोट फिट चलते आपन आगे तो करले आपनेँ सोट ukuट कड अपनेन शोट चलते अपन आगे अज़र एक के अंदर पुरा याद होजा पकूर होको कि मैं आप से आप से मसूर होने की हुआस नहीं है मैं जिए मुझे आप मुझे बस जानते हूए हमारे लिए काफी है ये हमारे लिए काफी चलो तुरो चुरो करते हैं अगला मुल्किया मंतरि पहला मुल्किया मंतरि कौन मैं ने बताए आपको हीरालाल हीराल कौन सा शास्त्री है तो सास्त्री नहीं साथ कब ढूसरा कि ब्र चार्णक कोन अतरा करो दोसरा आने को कोन मता थाटogen कीऐ सबॉड़ sm km ba छे नारायन जचाता तुर म side-tip प्सक्राषरो timber्जाज दुप अपने वापस निर्वाचित टैक्का राचित पैले मिधिकरण पालीवार प्सक्राम यह ज़े आपने पर नाराया इनकी ट्रिक लिखाने गलीव आपस लिखाया है यह तीन और यह दो यह क्या है कि इसकी मैं नहीं निगा कि तो पहले इसकी लिखा दिता हूं देखो कि हिरालाल यह तू जब भी आपको याद करना हो क्या यह मनोनित मनोनित जब भी याद करना हो मनोनित मनोनित जब भी आपको याद करना हो कि मनोनित राष्टान केंदर कौन्च है मुख्य मंत्री है तो आपको HIV लिखना पड़ेगा HIV मनोनित जब भी पूछे मनोनित का है एच आई और HIV बता है HIV है HIV के अंदर यह ट्रीक है जब भी मनोनित पूछे तो एच आई वी लिखना है क्या लिखना है और हएलगे एक वी अलगे एच आई यह का मतलब ही लाल सास्तरी ही का मतलब वहित का मतलब वियास एक लिखनाल को लिखनी है ये टी और ये वी तीवी लिखनी है अपने को तीवी के इंदर अपने देखा तो तीका राम पाली वाल मुख्य मंतरी बने तो ठीकर रामपालीवाल तीकमल टीवी और जेनाइड व्यास ये ती अपणी राजस्तान गंद्र जो मुझ्छ वंत्री है आज तक है सारे तो त्रीक्या बढ़िती एच आईवी टीवी शुरू के पांच होगे फिर मैंने बटाई आपको सुख हरी बजन में हीरा के मन में हर हरी बजन और इसी के साथ करते हैं हीरा के मन में हरी बजन है तो हरी बजन करो काम हो गया क्लास करते हैं इसको मज़े से देखो कोई टेंशन नहीं है और आपको किसी कोई लग रहा है हाड तो आप मुझे कमेंट्स करो मैं आपको इजी कर दूँगा एक दम इजी देखो मु कुई की मंत्री तो ये तो सो प्रसेंट है तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट कलास के अंदर शर्दी बहुत है अपने लोग कह रहे हैं जैसे मारवाड़े अंदर कावत है क्या कि सोवते संग बजव साधा सुक पावेली काया एक नींद के हलाटे में अट सट तिन नाया तो मज़े से रोव सवर्दी है अच्छे से पढ़ाई गरो जम के मिलते हैं अपने नेक्स्ट कलास के अंदर जिसके अंदर अपने और भी अच्छे टॉपिक आपको जो समझ मिने कमेंट्स करो टेंसर नहीं है आराम से पढ़ाई कोई कुश्चन समझ मिने कमेंट्स करो मैं आपको उसको एजिली आपको बना के वापस वीडियो अच्छे से बनाएंगे और मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास के तब तक लिए आप सभी को जैसे एकिस्टना